हेलो वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों आज दिल्ली से जम्मो की स्वीर और लगदाव ठीप का मेरा दूसरा दिन है आज मैंने अपरी जर्णी की सुगाथ पानी पस्ते की है और पानी पस्ते लगभग दस क्लिमीटर के आसपास तक आचका हूं और इस साइकल जो है है बहुत सांथ मज़ा रहा है इस त्रिप में आप भी उमीद को अच्छे से अंज़ाए कर रहे होंगे तो दोस्तों अपना सपोर्ट दिखाय रखें बनाया रखें जादा से यहादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इंश्टराग्राम कर हमें फ़ोलो करें और सपोर्ट करें बार मेंने इस गदी में थोड़ा सा परेन होता है तो इसको मैं नहीं आपर बांद लिए बाकि मैं आई लॉप पानीपत का बोर्ड मुझे दिखा मैंने अपनी बाइक पीछे को मौड़ी और फोटो फित्वाने के लिए आ गया तो एक फोटो लेते हैं बाकी निकलते हैं यह ना वाइस अभी सेल्फी के लिए बोल रहे है कर दो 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 आज अब किया है कर दो दो कर दो दो कि अगर साइकल के लिए आए इदर को यह जो उपर से हुटे भी रास्ता जाता है ना यह उन लोग के लिए होता है जिनको कोई डिस्टरवेंस में चाहिए ना और यह पुरा बहुत ज्यादा ही चड़ाई वाला होता है तो चड़ने में काफी ज्यादा मसकत करनी पड़ते है तो इस बिटर कि आप नीचे वाले रास्ते से ही जाए बाइपास से है ना कि छोड़ी छोड़ी इंफॉर्मेशन है आपको मैं बताता रहूंगा सुगाइस अभी मेरी चैन उतर गई है तो इसको यार कैसे करना है इसका तो मुझे आइडिया नहीं है एक लिब्रिकेंट प्रिल लेता हम कि दोस्तों साइकलिंग में एक बात तो है एक पैसे कभी टोलनी देना पड़ता है अब आराम से इंजुआ करते हैं साइड किनारे करके निकाल सकते हैं कि दिनके और जोदो दुना थाइस कि आज राइड कम्प्लीट हो गई है तुवे मैंने आठ बजे स्टार्ट किया था आज की राइड बहुत सारी फैक्टियस यह और डी का सोरूम है यहाँ पर देखो कि वाड़ी वालो इस्पांसर देदो क्रोम हैं करूंगा पूरे रास्ते यह फार्स्ट वालो टायर का डिस्प्रेय करा इसमें थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है कि यहां पर कहीं फंत्रा है देखता हूं अभी अभी मैं ऐसे स्टेट हूं ना फुड़ा सा जुक के ऐसे हाथ रखे काफी हेल्प मिल रही है इसमें अभी बॉड़ी मेरी वामोफ हो चुकी है यह ना बॉड़ी ने हैबिट बना ली है तो भी मैं रुकना नहीं चाहता मैं पुस्छिस करूंगा कि मैं बारा साठे बारा एक बजे तक कंटिउनू सैकलिंग करूँ अबैस अब थोट थोटा है तो साइकलिंग है एक साजी कुछ भी पॉस्विल्टी हो सब्सक्ती है ना अभी कंटिउन साईकलिंग परूट ज्यादा बेटर है तो आपने नो तारीकों स्टार्ट किया था तो वैस्टनो देवी जा रहे हो तो आज हो गया है बाइस तारीक है ना तो बारा तेरा दिन हो गए आपको एना तो क्या लगता है कब तब कहुं जाओगे आप जम्मु कश्मीर इस दिन में पहुं जाओगे तो क्या आप इससे नंगे पैर जा रहे हो तो रात में कैसे रुखते हो अंकल ढाबे पर और खाने पीने का कैसे पुरा पातारानी कोई बी किसी को भी पहुंचा देती अच्छा कोई सपोर्ट करता है आपको खाने पीने के लिए कोई भी चलता ह पानीपत को में पीछे 60 किलोमेटर ठोड़ा हूं साथ किलोमेटर की मेरी अरइड कंप्रीट हो चुकी है एनरजी खतम हो चुकी थी एनरजी बिल्कुल बची नहीं थी शरीन में एक जूस पिया था संत्रे का बाकि और कुछ नहीं तुब ही लंज कर रहा हूं आज का जास म से कुरुक शेत्र 11 किलोमेटर है करणाल में हूं मैं भी कूपर वाली सब्सक्राइब क्योंकि यह डिवाइडर बना हुआ था किनारे साइकल चला रहा हूं मैं और यहां पर देखो पूरी सुटी है सहर है करणाल कर दोस्तों अभी अंबाला यहां से 32 किलोमेटर रहे गया है और टाइम वहाए चार बच कर पंदरा मिनिट आज मेरा सेकेंड डे है ट्रिप का और पहले मैंने सूचा था कुर्षित में रुक जाऊंगा लेकिन थोड़ा स्पीड बढ़ाई तो पर थोड़ा भरोसा हुआ कि ह यहां मैं अमबाला पहुंच सकता हूं अभी 32 किलोमेटर है मेरे पास दो गुंटे का कंप्लीट टाइम है मैं चाहता हूं कि आज अमबाला पहुंच जाओं बाकि जैसा भी अपडेट रहा मैं आपको बता दूँगा और मेरी थार यहां पर खड़ी हुई है आज मैंने यह लगा लिया था मेरे पास तो यह थोड़ा पीछे दर्द ना हो इसलिए मैंने यह लगा लिया था यह अपना छोटा वाला बैकपेक था ना यह यहां पर लगा लिया था मैंने और गाईस सपोर्ट की जरूत है अगर हो सके पॉस्पल हो सके मुझे सपोर्ट किरें यह मेरा यूपियाई नंबर है और यह स्कैनर है तो दिखा देता हूं मैं अब दो अभी 34 किलो मेंटर दिखा रहा है यह ना है अब की अब देखते हैं कि तो फो तो है अब फोड़ा थाइम है अब दो गूंटे का टाइम है अब अब जैसा लगा रहा है गाई संसेट में होने ही वाला है तुद देखो अम वाला यहां से यह भी भी 15 किलो मेंटर से जब्दा है और यह सूखी नदी है पता नहीं कौन स अज सेकेंट है पहले पानी पर तुका था करो पानी पस्ते आज अबाला रुखने का प्ला लाए राथ है अब आज पंजाब में मेरे ऑफिसियल एंट्री हो चुकी है अभी आज दूसरा दिन है और आज का डिसनेशन अबाला केंट था यहां से अभी बारा किलोमेटर रह जाता है संसेट पूरा हो चुका है टाइम हो चुका है पौन अच्छे के आसपास ठीक है और मैंने पंजाबी स्वांच लगा दिया है कि कुछ भूल देया हूं हूं है गाइस टाइम हुआ है छे बचकर पंदरा मिनट औ और अमबाला सिटी से अभी मैं आठ किलोमेटर दूर हूं विल्कुल अंधेरा हो चुका है लाइटे सारी आप देख सकते हैं सारी जल गई है जिन्दगी में पहली दिफा है कि मैं रात में राइट कर रहा हूं यह भी एक्स्पिरियंस होना जरूरी है यह भी वी पार्ट सब्सक्राइब जर्णी है मैं तो रहे फ्लेक्टर में अपनी बाइक में लगा लिया था दिखाता हूं कि आप लाइस फाइनली अमबाला केंट पहुंच गया हूं अब मुझे यहां पर खोड़ा सा तुरकर एक गुरुद्वारा देखना है आसफास तो थोड़ा एक बार आगे जाके रुक जाता हूं जो नियरेस गुरुद्वारा है ना और कोई मैं पूंच लेता हूं लोगों से मिल जाता है तो दूसरे वाले गुरुद्वारा में चला जाओंगा बाकी आज की राइट काफी अच्छी रही आज का हाइस्ट स्कोर है मे और अभी भी मुझे इस्टे का प्रबंद नहीं हो पाया है में अबाला केंट किया था वहां 3-4 गुरुद्वारे में वहां सारे गुरुद्वारे फुल थे तो अंटिल अनलेस जब तक खाली नहीं होता है तो आपको ऑफर नहीं कर सकते हैं तो अभी लुद्याना वाली इस प्रबोड पर दिल्ली करण से आगे जाके एक गुर्दवारा बताया है मंजी सिंग गुर्दवारा वहां जाके देखता हूं आए कि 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 कि